पैसा वसूल, वैल्यू फॉर मनी। क्या है ये पैसा वसूल, क्या है ये वैल्यू? अगर दुनिया के जाने माने निवेशक वॉरेन बफेट, जो कि दुनिया के सबसे ज़्यादा अमीर आदमी भी हैं, उनकी बात माने तो price is what you pay and value is what you get. अब मिसाल के तौर पे अगर कोई इंसान बहुत तेज़ जाना चाहता है और बहुत ही महंगी स्पोर्ट्स कार खरीदता है तो उसके लिए उस गाड़ी में वैल्यू है, लेकिन अगर उस कार से वो यहाँ आना चाहे तो क्या वो आ सकता है? उस गाड़ी की वैल्यू यहाँ पर ज़ीरो है। तो आप में से वो लोग जो कि काफ़ी महत्वाकांक्षी हैं लेकिन फिर भी ज़मीन से जुड़े हुए हैं और एक बहुत ही प्रैक्टिकल गाड़ी चाहते हैं, एक कॉम्पैक्ट सब 4 मीटर SUV जो कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा दे, ऐसी गाड़ी चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए ये जो गाड़ी यहाँ पर खड़ी है mahindra Bolero Neo, एक बहुत ही ज़बरदस्त वैल्यू फॉर मनी कार है। क्यों? चलिए जानते हैं इस वीडियो में। अब वैल्यू ये गाड़ी आपको बहुत तरीके से देती है, लेकिन मेरी नज़र में ये जो diesel engine है ये आपको इस तरह की कीमत में और कहीं नहीं मिलेगा। साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह लाख रुपए की गाड़ी में अगर आप देखने जाए तो एक Compact SUV में आपको डीजल और कोई मैन्युफैक्चरर प्रोवाइड नहीं करता है। इसके साथ ही साथ ये एक बटरी स्मूथ, बहुत ही टॉर्की इंजन है, पावरफुल है, 100 PS की पावर, 260 न्यूटन मीटर्स की टॉर्क। और आप में से जो लोग अनुभवी हैं वो ये जानते होंगे कि डीजल का काम सिर्फ डीजल कर सकता है। आप fuel efficiency की बात कर लें, टॉर्क की बात कर लें, और जिस तरह की ये बड़ी गाड़ी है, लोड लगिंग की बात करें, हिल पे चलने की बात करें, तो इस तरह का diesel engine, इस तरह की टॉर्क, इस तरह के प्राइस में आपको और कहीं नहीं मिलेगा। और इसकी एक और बड़ी एडवांटेज है इसका fuel efficiency फिगर। तो सिटी में आपको 17-18 kmpl की fuel efficiency मिलेगी और हाईवे पे अप टू 24-25 kmpl, जो कि लॉन्ग टर्म में आपकी बहुत सारी बचत भी करवाएगी। अगली विशेषता जो इस गाड़ी को मेरी नज़र में खास बना देती है वो ये है कि इसका कंस्ट्रक्शन है body on ladder frame. ये एक मोनोकॉक नहीं है जो कि एक SUV की पहचान होती है, यानी कि ख़राब रास्तों पर ये गाड़ी बहुत अच्छे से चल सकती है, ज़्यादा लोड ले सकती है और अब्यूज़ को सह सकती है। इसके अलावा एक और खासियत इस गाड़ी की जो है वो है इसका ट्रेडिशनल SUV डिज़ाइन। आप में से जिन लोगों को पुराने SUVs, purpose built SUVs ज़्यादा अच्छे लगते हैं, उन्हें ये फॉर्म ज़्यादा पसंद आएगा।
अब दोस्तों, कुछ फीचर्स ऐसे होते हैं जो सिर्फ नाम के फीचर्स होते हैं और कुछ फीचर्स में वाकई में इंजीनियरिंग और पैसा लगता है, और बहुत सारे manufacturers including premium car makers उन फीचर्स से दूर इसलिए भाग रहे हैं क्योंकि उन्हें वहाँ पर पैसा खर्च करना होता है। एक ऐसी फीचर जो कि mahindra Bolero Neo आपको देता है, कोई और सब 4 मीटर SUV नहीं देता है, वो है Rear wheel drive. और ये एक बहुत ही important value for money feature है। यहाँ पर आप इस गाड़ी को हिल्स में जब चलाएंगे तो इसकी एडवांटेजेस आपको देखने के लिए मिलेंगी, क्योंकि जब आप अपहिल जाते हैं तो ट्रैक्शन आपको पिछले व्हील पे मिलता है, लोड पिछले व्हील पे आ जाता है, आपको बेहतर ट्रैक्शन मिलता है। इसके साथ ही साथ स्टीयरिंग और पावर्ड व्हील अलग-अलग हो जाते हैं। स्टीयरिंग जो है वो ज़्यादा न्यूट्रल होता है, टॉर्क स्टीयर आपको नहीं मिलता। और इन सब चीज़ों के साथ-साथ जब आपका मस्ती करने का मन हो तब आप Rear wheel drive को ज़्यादा अच्छे से स्लाइड भी कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के अलावा सिर्फ mahindra Bolero Neo में मिलता है आपको ऑप्शनल Mechanical locking differential। अब हालांकि एक फोर बाय फोर जितना इफेक्टिव तो नहीं है, लेकिन एक फ्रंट व्हील ड्राइव कार से कहीं ज़्यादा बेहतर है। और Mechanical locking डिफ के साथ पिछला एक्सेल एक सॉलिड एक्सेल की तरह काम करता है, जिससे कि आप ख़राब रास्तों पर या फिर जहां पर आपको पकड़ ना मिले ऐसे रास्तों पर बहुत आसानी से निकल सकते हैं, और ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। इस two box authentic SUV look के साथ साथ आपको मिलता है टेल गेट माउंटेड स्टेपनी, जो कि इसके आउटडोर सी एडवेंचरस लुक को पूरा करता है और इसे काफ़ी फंकी भी बना देता है। अब न सिर्फ इस गाड़ी का शैसी बहुत ही रफ एंड टफ है, लेकिन यहाँ पर आपके पास बहुत ही ज़्यादा Ground clearance भी है, ताकि इस तरह के ख़राब रास्तों पर, ऊबड़-खाबड़ रास्तों पर, पत्थरों के ऊपर अगर आप इसे लेकर के जा रहे हैं तो भी गाड़ी को कोई डैमेज ना हो। साथ ही ये जो पत्थर आप देख रहे हैं, अगर आप एक नॉर्मल कार के टायर्स को इसके ऊपर चलाएंगे, वो टायर्स सॉफ्ट कंपाउंड होते हैं, कट फट जाते हैं, लेकिन टायर्स भी यहाँ पर रफ एंड टफ हैं और इस तरह के रफ यूज़ के बावजूद भी इन टायर्स को कुछ नहीं होता। अब हालांकि ये एक रफ एंड टफ कार है तो यहाँ पर Ground clearance ज़्यादा है, Seating भी ज़रा ऊंची है, लेकिन mahindra ने यहाँ पर आपकी सहूलियत का पूरा ध्यान रखा है और इस फुटबोर्ड का उपयोग करके छोटे कद के व्यक्ति, महिलाएं, बच्चे और वृद्ध भी इस गाड़ी के अंदर बहुत आराम से प्रवेश कर सकते हैं।
Bolero Neo का अगला फीचर है वैल्यू फॉर मनी का बाप, क्योंकि ये अकेला Compact SUV है जो कि आपको देता है सेवन सीट्स। और अगर आपको सेवन सीट्स चाहिए, ज़्यादा लोगों के बैठने की जगह चाहिए तो चाहिए, उसका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। यहाँ पर आपको मिलती हैं टू एक्स्ट्रा सीट्स, बहुत ही ईजी एंट्री, और आप चाहें तो इन सीट्स को ऊपर करके बूट में भी तब्दील कर सकते हैं। थर्ड रो पैसेंजर्स को मिलता है हैंडल आराम से अंदर प्रवेश करने के लिए, एक इंडिविजुअल लाइट जिससे कि अगर कुछ देखना है तो आराम से देख सकें, और साथ ही ये बटरफ्लाई विंडोज़ ताकि वेंटिलेशन का भी पूरा ध्यान रखा जा सके। ऑल्सो दो सीट्स एक्स्ट्रा होने का मतलब है कि ज़रूरत पड़ने पर आप किसी ज़रूरतमंद की सहायता भी कर सकते हैं। अब सात सीटों की सुविधा होने का मतलब ये नहीं है कि आपको बूट स्पेस के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े। 384 लीटर्स के सेगमेंट बस्टिंग बूट स्पेस के साथ Bolero Neo आपको देता है अपना जहां अपने साथ कैरी करने की सुविधा। आप अपनी फैमिली के साथ एक लंबे हॉलीडे पे जा रहे हैं या अपने दोस्तों के साथ एक रोड ट्रिप पर, यहाँ पर आप अपना सारा सामान डाल सकते हैं। आपको सेवन सीट्स चाहिए या एक बड़ा बूट, आप चूज कीजिए बिना किसी कॉम्प्रोमाइज़ के। जैसा कि मैंने आपको बताया, Bolero Neo एक बड़ी ही प्रैक्टिकल, बड़ी ही फंक्शनल कार है और आपने बहुत सारी गाड़ियों में फैंसी लाइट्स देखी होंगी, लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही ख़ास चीज़ आपको मिलती है। यहाँ पर हालांकि लाइट्स वही पुरानी हैलोजन लाइट्स हैं, लेकिन मैं ये बात पहले भी आपको कई बार बोल चुका हूँ कि जो मॉडर्न एलईडी वाइट लाइट है उसे पीली लाइट आपको ज़्यादा बेहतर विजिबिलिटी देती है, ख़ास तौर पर बारिश के मौसम में। लेकिन सिर्फ यही नहीं, यहाँ पर आपको ये cornering lights भी मिलती हैं और इसका उपयोग जब आप इसे घाट्स में यूज़ करेंगे तब आपको महसूस होगा, आपकी विजिबिलिटी को ये बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। और आजकल बहुत सारे SUVs में आपको फॉग लाइट नहीं मिलेगी, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर आपको फॉग लाइट भी मिलती है जो कि इसे ख़राब मौसम में चलाने के लिए बहुत उपयोगी बना देती है। आप इसे चाहे पहाड़ों में चला रहे हो या महाराष्ट्र की बारिश में या गुड़गांव के फॉग में, ये फॉग लैंप्स आपकी हर जगह मदद करेंगे। अब देखिए, अगर कोई गाड़ी सेवन सीटर है तो सामने दो, बीच में तीन और पीछे दो लोग बैठने चाहिए, है कि नहीं? अगर आप तीन लोगों को बीच में ना बिठा पाएँ तो फिर वो सेवन सीटर कैसे हुई? लेकिन Bolero Neo में आपको मिलती है बहुत ही वाइड बेंच लाइक सीट, जहां पर आप एक्चुअली तीन लोगों को बड़े आराम से बैठा सकते हैं। तो चाहे आप अपनी फैमिली के साथ बाहर जा रहे हो या फिर दोस्तों के साथ, यहाँ पर आप असल में तीन लोगों को शोल्डर टू शोल्डर बड़े आराम से बिठा सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर आपको मिलता है जेनरस नी रूम, बहुत ही अच्छा लेग रूम। सामने वाली सीट के नीचे आप अपने पैर भी बड़े आराम से मूव कर सकते हैं। बहुत ही जेनरस हेड रूम, आप में से जो लंबी कद काठी के लोग हैं वो भी यहाँ पर बड़े आराम से बैठ सकते हैं। ये सेंट्रल आर्मरेस्ट अगर आप सिर्फ दो लोग ट्रैवल कर रहे हैं तो आपके आराम में इजाफा करता है। उसके साथ ही साथ यहाँ पर आपको आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स भी मिलते हैं, जिससे कि अगर आप छोटे बच्चों के साथ चल रहे हो तो उनकी सेफ्टी का भी पूरा ध्यान रहे। हेडरेस्ट भी यहाँ पर एडजस्टेबल है और उसके साथ ही सामने वाले कप होल्डर्स को पीछे वाले पैसेंजर्स भी बड़े आराम से यूज़ कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, सामने और पीछे दोनों ही जगह आपको बड़े बॉटल होल्डर्स मिलते हैं, जिससे कि आप अपनी बॉटल्स बड़े आराम से वहाँ पर रख सकें। मैगजीन्स, सेलफोन्स या न्यूज़पेपर के लिए आपको ये मैगजीन होल्डर्स भी यहाँ पर नजर आएंगे। इस सब के अलावा एक ख़ास चीज़ Bolero Neo के बारे में जो शायद आप नहीं जानते थे वो ये है कि ये इंटीरियर जो है ये इटालियन डिज़ाइंड है। ये कलर स्कीम, ये अपहोल्स्ट्री, ये टेक्सचर, ये सब कुछ इटली में डिज़ाइन हुआ है और इसीलिए ये काफ़ी रिफाइंड और सोफिस्टिकेटेड भी लगता है। अब देखिए दोस्तों, ये एक SUV है और SUV को जिस तरह से होना चाहिए, एक कमांडिंग ड्राइविंग पोजीशन जिससे आपको चारों तरफ सारा नज़ारा बहुत ही क्लियरली मिले, वो यहाँ पर एक स्पेशलिटी है कॉम्पैक्ट सब फोर मीटर सेगमेंट में। ये आपको सबसे ज़्यादा कमांडिंग पोजीशन देता है। आप सड़क से ऊपर चलते हैं और उसके साथ ही साथ ये बड़े रियर व्यू मिरर्स आपकी विजिबिलिटी और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। अब जिस तरह से ये पूरी गाड़ी practicality और functionality पर आधारित है, उसी तरह ये कैबिन का जो फ्रंट पार्ट है ये भी बहुत ही साफ़ सुथरा, फंक्शनल और उन चीज़ों पर फोकस करने वाला है जो कि कुछ लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर ब्लैक और बेज इंटीरियर मिलता है जो कि काफ़ी साफ़ सुथरा, नीटली लेड आउट और प्रैक्टिकल है। यहाँ पर आपको एक ओपन स्पेस मिलता है जहाँ पर आप अपनी कोई भी चीज़ बड़े आराम से डाल सकते हैं। और मैं बहुत ज़्यादा गाड़ी चलाता हूँ तो मैं ये जानता हूँ कि इस तरह के ओपन स्पेसेस बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। यहाँ पर कुछ चीज़ों का ख़ास ध्यान रखा गया है। यहाँ पर आपको आर्मरेस्ट मिलता है, वाइड बड़ी कंफर्टेबल सीट्स मिलती हैं ताकि लॉन्ग ड्राइव्स पर भी आप बड़े आराम से चल सकें। इसके साथ ही ड्राइवर सीट जो है ये हाइट एडजस्टेबल है। इसके अलावा कुछ ऐसी चीज़ें जो कि वैल्यू फॉर मनी फैक्टर को और भी बढ़ा देती हैं, वो है
Your vehicle is in eco mode.
ये इको मोड जो कि आपकी रेंज को बढ़ाता है और आपको फ्यूल की बचत करने में और भी मदद करता है। और साथ ही आपको मिलता है माइक्रो हाइब्रिड, जिसके अंतर्गत आपको मिलता है स्टॉप स्टार्ट सिस्टम, जिससे कि लाल बत्ती पर आपकी गाड़ी अपने आप बंद हो जाती है और जैसे ही आप एक्सेलरेट करते हैं फिर से शुरू हो जाती है ताकि आपकी फ्यूल की बचत हो सके।
अब हालांकि यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा ताम झाम नहीं है, लेकिन इस गाड़ी का जो Instrument console है यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। Average fuel efficiency, distance to dry, इस तरह की सारी चीज़ें जो ज़रूरी हैं वो यहाँ पर आपको बहुत ही क्लियरली नज़र आ जाती हैं। स्पीडो टैको बहुत ही नीटली लेड आउट है। यहाँ पर आपको ये सेवन इंच स्क्रीन मिलेगा, डिसेंट साउंडिंग ऑडियो सिस्टम है, आप इसे ब्लूटूथ या फिर इस यूएसबी के द्वारा भी कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर एक ऑक्स इन भी आपको मिलता है, ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट है। एसी बड़ा ही स्ट्रॉन्ग है और अगर आपको और भी ज़्यादा फ्यूल की बचत करनी है तो आप एसी को भी इको मोड में डाल सकते हैं। और साथ ही पैसेंजर साइड पर आपको वैनिटी मिरर भी मिलता है। यहाँ पर आपको ये पार्किंग असिस्टेंट मिलता है, जहाँ पर आपको न सिर्फ वार्निंग बीप मिलेगी लेकिन आपका अवरोध से डिस्टेंस कितना है ये भी आपको मालूम पड़ता है। और फाइनली आपको ये भी पता चलता है कि अब आपको रुक जाना है वरना गाड़ी की टक्कर हो सकती है। इन सब चीज़ों के अलावा एक और ख़ास बात, यहाँ पर आपको क्रूज़ कंट्रोल मिलता है, जिससे कि हाईवे पर आप बहुत ही आराम से गाड़ी चला सकते हैं। दोस्तों, Bolero Neo में बैठते ही कुछ चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा इंप्रेस करेंगी और उनमें सबसे पहली चीज़ जो है वो ये है कि इसकी ड्राइविंग पोजीशन एक प्रॉपर SUV जैसी है। एक बड़ी ही कमांडिंग ड्राइविंग पोजीशन में आप बैठते हैं, आपको चारों तरफ का नज़ारा बहुत ही क्लियरली नज़र आता है और ये मिरर्स भी बहुत बड़े हैं, तो ओवरऑल विजिबिलिटी एक प्रॉपर SUV जैसी मिलती है आपको। दूसरी इस गाड़ी की विशेषता ड्राइविंग के लिहाज से जो है वो है इसका इंजन। ये 1.5 लीटर diesel M Hawk engine जो है ये बहुत ही ज़्यादा ट्रैक्टेबल है, यानी कि अगर आप इसे लो स्पीड्स पर हाई गियर्स में चलाते हैं तो ये किसी तरह से रेजिस्ट नहीं करता है। तो इसका सीधा-सीधा मतलब ये है कि अगर आप इसे स्टॉप स्टार्ट ट्रैफिक में या फिर शहर की जो गहमा-गहमी है वहाँ पर चला रहे हैं तो आपको पहली बात तो गियर्स ज़्यादा शिफ्ट नहीं करने पड़ेंगे, और दूसरी बात चूंकि आपको गियर्स ज़्यादा शिफ्ट नहीं करने पड़ रहे हैं तो आपका एफर्ट बचता है और आपको fuel efficiency भी कहीं ज़्यादा बेहतर मिलती है। तीसरी चीज़ जो इस गाड़ी की बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है वो है इसका रफ एंड टफ फील। अब ये गाड़ी बनी है body on ladder frame chassis के ऊपर, जो कि बना है अब्यूज़ के लिए, यानी कि आप इसे ख़राब रास्तों पे चलाएं, पूरी तरह से लोड करके चलाएं, तो ये गाड़ी उस चीज़ से बिल्कुल भी ऐतराज़ नहीं करती है। आज मैंने इस गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा ख़राब रास्तों पर चलाया और काफ़ी सारी ऑफ रोडिंग भी करी क्योंकि मुझे इसे शूट करना था, और कहीं पर भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि ये गाड़ी रेजिस्ट कर रही है, जहां हमारी बैकअप शूटिंग कार्स को जाने में बहुत ज़्यादा एफर्ट लग रहा था।
उन ख़राब रास्तों के ऊपर ये गाड़ी बिल्कुल एफर्टलेसली चल रही थी। यहाँ पर सामने आपको इंडिपेंडेंट फ्रंट सस्पेंशन मिलता है और पीछे आपको मल्टी लिंक सस्पेंशन मिलता है। दोनों ही जगह आपको एडिशनल कॉइल स्प्रिंग्स भी मिलती हैं और स्टेबलाइजर बार्स भी मिलती हैं और ये बड़ा ही हैवी ड्यूटी सस्पेंशन है और चूंकि एक 7 सीटर है तो आप जैसे जैसे इसे लोड करते जाते हैं वैसे वैसे ये और भी ज़्यादा कंफर्टेबल होता जाता है। तो और दूसरी गाड़ियों की तरह जहाँ पर जैसे आप लोड कर देते हैं तो गाड़ी बैठ जाती है, ये गाड़ी बैठती नहीं है और ख़राब रास्तों के ऊपर ये ऑलमोस्ट इनडेस्ट्रक्टिबल, यानी कि आप इसे तोड़ नहीं सकते, इस तरह का फील आपको देती है। ओवरऑल अगर आप इस गाड़ी की फील की बात करें तो एक proper rough and tough, usable, tractable, बहुत ही फ्यूल एफिशिएंट और बहुत ही रिफाइंड diesel engine के साथ ये बनाई गई है। ये diesel engine न सिर्फ बहुत ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट है, जैसा मैंने आपको बताया सिटी में 18, हाईवे पर 24-25 तक की mileage आपको देता है, लेकिन उसके साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा रिफाइंड भी है। यानी कि अगर आप गाड़ी को हाईवे पर चला रहे हैं 100-120 की स्पीड पर तो इंजन की किसी भी तरह की आवाज़ आपको कैबिन में सुनाई नहीं देती है, एकदम बटरी स्मूथ ये महसूस होता है। और एक और बड़ी खास बात जो है वो ये है कि गियर शिफ्ट भी काफ़ी स्मूथ है। इन सब के साथ साथ यहाँ पर आपको क्रूज़ कंट्रोल भी मिलता है, यानी कि अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस चल रहे हैं तो आपको क्रूज़ कंट्रोल पे 80-100 जो भी स्पीड आपको चाहिए वो लगा दीजिए और उसके बाद आपको किसी तरह की कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये भी इस तरह के SUV में एक बहुत अच्छी फीचर दी गई है। इस तरह की एक rugged रफ एंड टफ गाड़ी के अंदर जो सब होना चाहिए वो सब यहाँ पे है। बड़ी ही एफर्टलेस, बड़ी ही बिल्ट टू लास्ट ये गाड़ी है और इस बात का अंदाज़ा आपको जब आप इस गाड़ी को यूज्ड कार मार्केट में लेने जाएंगे तब भी मिलेगा, क्योंकि न सिर्फ ये गाड़ी कहने के लिए बिल्ट टू लास्ट है बट लोग जानते हैं कि ये बिल्ट टू लास्ट है, इसलिए इसकी रीसेल वैल्यू भी बहुत अच्छी है। दोस्तों, किसी भी गाड़ी के साथ सेफ्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और mahindra, जैसा कि आप जानते हैं, भारत के सबसे ज़्यादा सेफ कार्स बनाने वाले मैन्युफैक्चरर्स में से एक है और ये कार भी कोई अपवाद नहीं है। यहाँ पर आपको mahindra bolero का थर्ड जेन chassis मिलता है जो कि बहुत ही स्टर्डी है। उसके साथ ही आपको ट्विन एयरबैग्स मिलते हैं, ABS with cornering braking control मिलता है, उसके साथ ही साथ seat belt reminder, auto door lock, rear wash wipe with defogger, parking sensors, static bending headlamps, अच्छी विजिबिलिटी और बड़े ORVMs मिलते हैं। तो mahindra की बाकी गाड़ियों की तरह इस गाड़ी पर भी आप सेफ्टी के मामले में पूरा भरोसा कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, सर्वगुण संपन्न तो कोई भी नहीं है, न मैं, शायद आप भी नहीं हैं, और उसी तरह से ये गाड़ी भी शायद परफेक्ट नहीं है, क्योंकि परफेक्ट कोई नहीं होता। Also you can not have it all, यानी कि आप सब कुछ नहीं ले सकते, खास तौर पे जब एक कीमत इन्वॉल्व हो। सो, इस प्राइस के लिए आपको कितनी वैल्यू मिलती है या फिर वैल्यू आपके लिए है क्या, ये इंपॉर्टेंट है। मिसाल के तौर पर यहाँ पर भी सनरूफ नहीं है। लेकिन अगर आप एक सनरूफ का यूसेज देखें तो किसी भी गाड़ी के लाइफ स्पैन में एक या दो परसेंट से ज़्यादा वो यूज़ नहीं आती है। लेकिन अगर आप Rear wheel drive की बात करें, जो कि इस गाड़ी में है और ऑलमोस्ट किसी गाड़ी में नहीं है इस सेगमेंट में, तो वो फीचर जब गाड़ी चल रही होती है तो 100% ऑफ द टाइम काम आती है। तो आपकी प्रेफरेंस क्या है, आपकी ज़रूरत क्या है, ये चीज़ उस गाड़ी की वैल्यू आपके लिए डिसाइड करती है। और जिन लोगों को एक practical, rugged, fuel efficient, spacious seven seater compact SUV चाहिए, उन लोगों के लिए ये बात मैं दावे से कह सकता हूं कि इससे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी गाड़ी उन्हें शायद इस मार्केट में नहीं मिलेगी। यहाँ पर आप ये भी जानिए कि हर इंसान अलग है, हर इंसान की प्रेफरेंस अलग है, ज़रूरतें अलग हैं, उन लोगों की लाइक्स और डिसलाइक्स अलग हैं। तो ये बात भी लाजमी है कि कुछ लोगों को ये बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी ना लगे और उन लोगों को भी पूरी तरह से सलाम है। लेकिन मुझ जैसे और आप जैसे लोग जो महत्वाकांक्षी तो हैं, लेकिन साथ ही साथ ज़मीन से जुड़े हुए हैं और बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल हैं, जिन्हें काम भर की चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं बनिस्बत लग्जरी के, उन लोगों को ये गाड़ी बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगेगी। मुझे ये गाड़ी बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगती है क्योंकि अपने प्राइस ब्रैकेट में ये जो चीज़ें कर सकती है वो कुछ और गाड़ियाँ बिल्कुल नहीं कर सकती। तो मेरे लिए तो ये गाड़ी बिल्कुल पैसा वसूल यानी कि वैल्यू फॉर मनी है। यहाँ पर क्या-क्या विशेष है, क्या-क्या हाईलाइट्स हैं, वो सब मैंने आपको बताया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यहाँ पर आपको कुछ वैल्यू मिली, तो कृपा करके लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अगली बार तक के लिए मैं आपका दोस्त अमित आपसे विदा लेता हूँ। तब तक के लिए अलविदा।